अभाज्य संख्या में, ठीक है, अभाज्य संख्या से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहले टॉपिक वाइज हम लोग देख लेते हैं अभाज्य संख्या के बारे में। अभाज्य संख्या, अब ये जो अभाज्य संख्या हमने बोला कि वैसी प्राकृत संख्या लिख ही देते हैं, देख लीजिए, वैसी प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या भी बता दिए थे, गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहता है, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये सब है गिनती की संख्या। वैसी प्राकृत संख्या जो एक एवं स्वयं के अलावा किसी दूसरी संख्या से दूसरी संख्या से विभाजित न हो, विभाजित एक स्वयं के अलावा, मतलब एक स्वयं से तो सब संख्या कटता है, उसके छोर से कोई दोष, उसको छोड़कर किसी और संख्या से, किसी दूसरी संख्या से विभाजित न हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम लोग देखते हैं दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, है ना, तेईस सत्ताईस, सत्ताईस होगा नहीं होगा, तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैतालीस, उसके बाद क्या होगा सैतालीस, इकतालीस तैतालीस सैतालीस के बाद तिरपन, तिरपन उनसठ इकसठ सड़सठ, उसके बाद तिहत्तर उनासी, उनासी, इसके बाद है तिरासी नवासी, ठीक है। अच्छा इसमें इकहत्तर भी होगा, ठीक है, इकहत्तर छूट गया, चलिए इकहत्तर तिहत्तर उनासी तिरासी नवासी और उसके बाद संतानवे। तो ये है सौ, ये सब क्या है, अभाज्य संख्या। क्या है, अभाज्य संख्या है। देखिए दो जो होता है वह केवल स्वयं से कटता है, दो जो होता है वो केवल किससे कटता है, स्वयं से कटता है, ठीक है।
और एक से कटता है, किसी और से नहीं कटेगा। तीन जो होता है किससे कटता है? एक और स्वयं से कटता है, किसी और से नहीं कटता है, कोई दूसरा संख्या से नहीं कटता है। कहने का मतलब जब आप इसका गुणनखंड निकालिएगा ना, ये सब जो हम बोर्ड पर लिखे हैं, वह सिर्फ दो ही का गुणनखंड उसका आएगा, और वो भी दो का गुणनखंड कैसा आएगा? एक। कौन वाला एक? ये जो है एक यह, और दूसरा का गुणनखंड क्या आएगा? स्वयं। स्वयं का मतलब समझते हैं? चलिए देखिए, जैसे उनसठ को आपको पूरा पूरा काटना है तो उनसठ या तो आप एक से काट दीजिए, है ना, उनसठ बार में कट जाएगा ये, ठीक है। और नहीं तो उनसठ को उनसठ से काटिए तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, और किसी और संख्या से ये नहीं कटेगा, पूरा पूरा विभाजित नहीं होगा। कहने का मतलब उनसठ का अगर गुणनखंड हम देखें तो एक और स्वयं, स्वयं कहने का मतलब एक और उनसठ, ठीक है। अगर हम उन्नीस को काटने जाएंगे तो एक और उन्नीस से कटेगा। तो देखिए एक से लेकर सौ तक में ये अभाज्य संख्या जो हमने लिख दिया, ये एक से लेकर सौ तक के अभाज्य संख्या है, ठीक है। देखिए दो तीन पाँच सात, उसके बाद है ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैंतालीस सैंतालीस तिरपन उनसठ इकसठ सड़सठ इकहत्तर तिहत्तर उनासी तिरासी नवासी और संतानवे। टोटल पच्चीस गो होता है एक से लेकर सौ तक में अभाज्य संख्या। पूछता है क्वेश्चन अभाज्य संख्या से कि एक से लेकर सौ तक में कुल कितने अभाज्य संख्या होते हैं, तो पच्चीस गो होता है। देखिए एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। एक से लेकर सौ तक में कुल कितने अभाज्य संख्या हुए? पच्चीस गो हुआ। अब एक से लेकर सौ तक में तो पच्चीस गो हो गया अभाज्य संख्या, लेकिन हमसे अगर कह देगा कि सबसे छोटा अभाज्य संख्या क्या होता है, तो दो होता है, इसमें एक नहीं होता है, ठीक है। एक न तो भाज्य है और न ही अभाज्य है, वो भी एगो नोटे है, एक न तो भाज्य है और न ही अभाज्य है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या जो होती है दो होती है, ठीक है। अब आपसे कह देगा कि एक से लेकर दस तक में कुल कितने अभाज्य संख्या होते हैं, तो चार होते हैं। कौन कौन होते हैं, तो दो तीन पाँच सात, ठीक है। उसके बाद कह देगा कि एक से लेकर बीस तक में कुल कितने अभाज्य संख्या होते हैं, तो बोलना है आठ होता है। कौन कौन होता है ये पूछ देगा, तो दो तीन पाँच सात और ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, ठीक है, आठ वो हो गया। कभी कभी कहता है कि हमको एक से लेके दस तक में जो अभाज्य संख्या दिया हुआ है उसका योग बताइए, तो योग का मतलब होता है जोड़ना है। तो सबसे पहले तो एक से लेकर दस तक में कौन कौन अभाज्य संख्या होता है, तो दो तीन पाँच सात अभाज्य संख्या, इसको आप जोड़ लीजिए, ठीक है। अगर बीस तक का योग कहता है तो इस तरीका से जोड़ लीजिए। अभाज्य संख्या का योग का कोई ट्रिक और कॉन्सेप्ट सूत्र नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसका कोई सीरीज ही नहीं बनता है, ठीक है। इसको आपको लिख कर हर हालत में जोड़ना ही होगा, जहाँ से जहाँ तक के कह दे अभाज्य संख्या को जोड़ना है, लिख कर ही जोड़ना होगा, ठीक है।
तो वो तो हो गया कि जोड़ना है, इसीलिए आपको कम से कम बीस तक जो है याद होना चाहिए। दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, इस तरीका से बीस तक तुम याद होना ही चाहिए। उसके बाद भी देखिए तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैंतालीस सैंतालीस तिरपन उनसठ इकसठ सड़सठ इकहत्तर तिहत्तर उनासी तिरासी नवासी संतानवे, इस तरीका से पच्चीस को हो जाता है। अब तो इतना हम लिख दिए हैं, इसकी कोई आवश्यकता था नहीं, लेकिन देखिए समझाने के लिए लिखना जरूरी था। चलिए अब पॉइंट इसका बात करते हैं जो जो परीक्षा में आ सकता है। तो बेसिक हो गया। देखिए अब इसके पॉइंट के बारे में देखते जाते हैं। सबसे छोटी अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या बताइए क्या है? दो है। ठीक है, अभाज्य संख्या क्या होती है? दो होती है। चलिए अब अगला पॉइंट देखिएगा। दो जो होता है ना, सम संख्या, सम संख्या के साथ साथ क्या है? अभाज्य संख्या भी है, अभाज्य संख्या होती है। मैं यहाँ पे दो न लिख के सिर्फ दो लिखना चाहूंगा, ठीक है। देखिए सिर्फ दो ही एक ऐसी संख्या है जो सम के साथ साथ अभाज्य होती है, बाकी जितने सम संख्या होते हैं वह कभी भी अभाज्य नहीं हो सकता क्योंकि उसका दो से अधिक गुणनखंड आ जाएगा, ठीक है। अच्छा अगला है दो को छोड़कर, दो को छोड़कर बाकी सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्या होती है। कौन संख्या होती है? विषम संख्या होती हो। विषम संख्या किसे कहते हैं? तो वैसी संख्या जो दो से कभी, वैसी प्राकृतिक संख्या जो दो से कभी भी पूरा पूरा विभाजित न हो उसे विषम संख्या कहते हैं। देखिए ये दो का आप छोड़ दीजिएगा तो बाकी जितना अभाज्य संख्या देखिएगा कभी भी दो से नहीं कट सकता। जब दो से कटेगा ही नहीं तो प्राकृतिक संख्या होने के अलावा वो विषम न रह जाएगा, सम तो होगा नहीं। सम होने के लिए दो से विभाजित होना चाहिए। तो सिर्फ दो एक ऐसी संख्या है जो सम के साथ साथ अभाज्य भी होती है। दो को छोड़कर बाकी जितने अभाज्य संख्या होती है वह क्या होता है? सम संख्या होता है, सम होता है। विषम संख्या दो से कटेगा ही नहीं तो सम कैसे हो जाएगा? विषम होता है, ठीक है। चलिए अब इसमें अभाज्य में एक नहीं आया तो भाज्य में भी एक नहीं आता है। अभाज्य होने के लिए कम से कम दो गुणनखंड अलग अलग होना ही चाहिए और भाज्य होने के लिए दो से अधिक गुणनखंड प्राकृत तो होना ही चाहिए। तो इसीलिए एगो एक्सेप्शनल एक आ जाता है, ये भी पॉइंट के रूप में देख लीजिए। एक न तो भाज्य है, न तो भाज्य होती है और न ही अभाज्य, और न ही अभाज्य होती है, न ही अभाज्य संख्या होती, ठीक है, होती है, ठीक, नहीं होती है, न तो भाज्य होता है और न ही अभाज्य होता है, ठीक है। एक कथी होता है तो बोलिएगा विषम होता है, प्राकृत होता है, पूर्णांक होता है, परमेय जो बोलना बोलिए, लेकिन अभाज्य भाज्य नहीं बोलिए, ठीक है। न तो अभाज्य होता है न ही भाज्य होता है, ठीक, अच्छा बात। तो ये बेसिक पॉइंट अभी इससे जुड़ा हुआ हुआ। आप सुनिए, सबसे इम्पोर्टेंट मैटर जो है अब आएगा, इससे नहीं मिटने वाला है। जब ले मिटाएंगे तब ले ऐसे तो तुरंत मिट जाएगा ना। चलिए ठीक है। <laughs> आ रहे तो खाएंगे, टेंशन कला लेता है, तब तक बचा रहेगा। चलो हाँ, तो ये हो गया। अब बात करना है और भी पॉइंट है अभाज्य संख्या से। देखिए ये सब बेसिक पॉइंट है, इसको दम परीक्षा में इसी तरीके का क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। चलिए अब आपसे मैं पूछ दूं कि बताइए एक से लेकर दस तक में कुल कै गो अभाज्य संख्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए एक दो तीन चार गो। एक से लेकर बीस तक में कै गो अभाज्य संख्या होता है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ गो। देखिए आठ गो अभाज्य है ना। अगर आपसे पूछ देगा एक से लेकर पच्चीस तक में कुल कितने अभाज्य संख्या होते हैं, तो कै गो होता है, नौ गो होता है। देखिए एक गो दो गो तीन गो चार गो पाँच गो छः गो सात गो आठ गो और देखिए नौ गो। ये तो पच्चीस से ज़्यादा ना हो गया, तो यहाँ तक नौ गो अभाज्य संख्या आया कि नहीं। तो एक से लेकर दस तक में चार गो, दस से लेकर बीस तक में चार गो, और बीस से पच्चीस तक में एक गो। तो एक से लेकर दस तक में चार गो, एक से लेकर बीस तक में आठ गो अभाज्य संख्या, एक से लेकर पच्चीस तक में नौ गो। अगर आपसे पूछेगा एक से लेकर पचास तक में कुल कितना अभाज्य संख्या होते हैं, तो पंद्रह गो होता है। देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, आई तो पचास से ज़्यादा ना हो गया। यहाँ तक में कुल कितना अभाज्य संख्या है, पंद्रह गो अभाज्य संख्या होते हैं, इसलिए पूरा लिख दिए।
पंद्रह होते हैं। तो कहेगा एक से लेकर पचास तक में पंद्रह होते हैं, तो बताइए एक से लेकर पच्चीस तक में कुल कितने होते हैं? तो नौ गो होता है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ गो है ना, ये तो पच्चीस से ज़्यादा हो गया। अगर आपसे कह दे कि अब पच्चीस से लेकर पचास तक में कुल कितने होते हैं, एक से लेकर पच्चीस तक में तो हो गया नौ गो, तो पच्चीस से पचास तक में कुल कितना अभाज्य संख्या होते हैं? तो छः गो होता है। तो देखिए पच्चीस से, तो पहले का नहीं ना गिनना है, पच्चीस से बात करना, तो एक दो तीन चार पाँच छः, आई तो क्या हो गया पचास से ज़्यादा, तो इसको भी नहीं गिनना है। तो कै गो आया? छः गो, एक दो तीन चार पाँच छः। तो देखिए एक से लेके पच्चीस तक में नौ गो और पच्चीस से लेके पचास तक में छः गो, तो नौ छः पंद्रह गो हो गया कि नहीं। तो आपसे पूछे कि एक से लेके पच्चीस तक में कुल कितने अभाज्य संख्या होते हैं, तो नौ गो। एक से लेके पचास तक में कितने, तो नौ छः पंद्रह गो। अब आपसे पूछेगा कि एक से लेके सौ तक में कुल कितने अभाज्य संख्या होते हैं, तो पच्चीस गो, याद रखना है। आप पूछ देगा कि बताइए, अब बताइए पचास से लेकर सौ तक के बीच में कै गो होता है, तो टोटल होता है पच्चीस गो, जिसमें से पंद्रह गो तो पचास तक में हो गया, तो पच्चीस में से पंद्रह घटाएंगे तो कै गो होगा, घटाया जाए दस गो हो जाएगा। चलिए गिन लीजिए, एक पचास के बाद पचास से लेके सौ तक में दस गो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस गो। ये स्पेशल पॉइंट है, याद रखना है। कभी कभी परीक्षा में पूछ देता है कि बताइए पचास से लेकर सत्तर के बीच में कै गो अभाज्य संख्या, तो, तो याद नहीं रहेगा तो लिख ले रहिएगा तो पता चल जाएगा। एक दो तीन चार, तो आपको बताना होगा चार आंसर। अब पूछेगा कौन कौन होता है, तो ऑप्शन में देले रहेगा तिरपन उनसठ इकसठ सड़सठ, लेकिन कौन कौन नहीं पूछता है, पूछता है कै गो होता है, तो ये आपको अपना से लिखना रहता है। तो कोशिश कीजिए कि हमरे लेखा याद कर लेना है। क्या कीजिएगा, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैंतालीस सैंतालीस तिरपन उनसठ इकसठ सड़सठ इकहत्तर तिहत्तर उनासी तिरासी नवासी, उसके बाद डायरेक्ट कहाँ चलाना है संतानवे पर। कला नहीं याद होगा, दो तीन पाँच सात एक जोड़े ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस एक जोड़े तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैंतालीस सैंतालीस, उसके बाद दो दो का जोड़ा चढ़ता है तिरपन उनसठ इकसठ सड़सठ, और फिर तीन गो आएगा इकहत्तर तिहत्तर उनासी, फिर दो आएगा तिरासी नवासी, और फिर एक आएगा, दस दस गो के पेयर में रखते हैं। तो इसका कॉन्सेप्ट आ गया कि शुरू में एक से लेकर दस तक में चार गो, ये नियम उयम होता है लेकिन हम अपना से बना दिए, ठीक है। दस से लेकर बीस तक में चार गो, ताकि याद कैसे बोलना है कि अब चार गो हमको कहीं से भी लाना ही है, इसके बीच में ज़्यादा नहीं सोचना है। फिर तीस से ले बीस से लेकर तीस तक में दो गो, फिर उसके बाद तीस से लेकर चालीस तक में दो गो, चालीस से लेकर पचास तक में तीन गो, उसके बाद पचास से लेकर साठ तक में दो गो, फिर साठ से लेकर सत्तर तक में दो गो, फिर सत्तर से लेकर अस्सी तक में तीन गो, फिर अस्सी से लेकर नब्बे तक में दो गो, नब्बे से लेकर सौ तक में एक गो। इस तरीका से नब्बे से लेकर सौ तक में एक गो। और कौन होता है तो संतान में, ये भी परीक्षा में ज़्यादा पूछा जाता है कि नब्बे से लेकर सौ तक में कुल कितने अभाज्य संख्याएं होते, तो एक के गो होता है। कौन होता है तो संतान में होता है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन होता है तो दो होता है। दो एक ऐसी संख्या जो सम के साथ साथ अभाज्य है, ये सब पॉइंट याद रखना है। एक न तो भाज्य है और न ही अभाज्य है। अब देखिए इससे होगा क्या याद रखने से, देखिए एक से दस तक, एक से दस तक ऐसे याद रखना है लिख के। ये हो जाएगा दस से, से के जगह हम ऐसे प्रयोग करेंगे बीस, एक मतलब होता है ऊपर तक, ये तक लिखल है, ठीक है। ये हो जाएगा बीस से तीस तक, तीस से चालीस तक, चालीस से पचास तक, पचास से साठ तक, साठ से सत्तर तक, सत्तर से अस्सी, अस्सी तक, अस्सी से नब्बे तक और नब्बे से सौ तक। देखिए इस तरीका से इसका बना लीजिएगा तालिका, आपको याद है कैसा अंक तालिका है, अभाज्य संख्या तालिका बोल दीजिए इसको, क्या फर्क पड़ता है, याद रखना इसे करके। ऐसे होगा कि स्पीड बढ़ जाएगा, आपको याद नहीं रखना पड़ेगा। कोई पूछ देगा कि बताओ पचास से लेके अस्सी तक में कुल कितने अभाज्य संख्या होता है, तो आपको ये तिरपन, उनसठ, इकसठ, सड़सठ, इकहत्तर, तिहत्तर, उनासी याद रखने की आवश्यकता है ही नहीं। अगर पूछ देगा कै गो होता है तो डायरेक्ट बोल दीजिएगा। कैसे बोल दीजिएगा तो ये आपको पता रहेगा चार चार दो दो तीन दो दो और नीचे से एक दो तीन चाहे तीन दो एक, ऐसा अगर याद रहेगा। जैसे ये बोलेगा कि पचास से लेकर अस्सी तक में, तो बस ये हो जाएगा कब तक, दस तक, बीस तक, तीस तक, चालीस तक। तो इसकी चर्चा करना है नहीं करना है। आई पचास तक, इसका मतलब है कि पचास से पहले वाला है, बाद वाला से ना मतलब है। तो देखिए पचास से साठ, साठ से सत्तर, सत्तर से अस्सी, बिना लिखले कह देंगे तीन दो पाँच या दो सात गो आंसर हो गया, सात आंसर। कहला जाएंगे लिखने। इक्यावन, ये सब ये जो है तिरपन, उनसठ, इकसठ, ये सब याद करने की आवश्यकता है ही नहीं, सड़सठ, इकहत्तर, तिहत्तर, उनासी।
हमसे पूछता कौन कौन है तब ना, अब तो कौन कौन पूछ देगा तो ये डाटा के कोई जरूरी नहीं है। कौन कौन है, कौन कौन। आप मान लीजिए कि कहिएगा कि आप ऐसे जो लिखे हैं पचास से लेकर अस्सी तक में पूछेगा तब ना बता दीजिएगा। कहीं पूछ दिया पचास से लेकर सतासी तक में बताओ, तो बताइए भाई पचास से लेकर अस्सी तक में तो हम हाली सिक्का निकाल लेंगे कि नहीं। पचास से लेकर अस्सी तक में हम हाली सिक्का तीन दो पाँच है दो सात हो गया। अब हमको कहा था पचासी तक में बताने के लिए, तब हमरा अस्सी तक सोचना है नहीं सोचना है। हम सोचेंगे कि अब इक्यासी बेरासी तिरासी चौरासी पचासी, ये में से अभाज होगा नहीं, अभाज होगा नहीं, सम संख्या तो अभाज होगा नहीं। देखिए आठ एक नौ तीन से कट गया, अभाज संख्या है नहीं, बच गया एगो चोटवा तिरासी, हो गया सात एक आठ। अभी भी कहाँ लिखना पड़ा तिरपन उनसठ, मतलब क्वेश्चन कितनो जटिल पूछ दे, हमको अगर ये कंसेप्ट पता है, आप कहिए कि नहीं आप पचास से रहा तब ना, वो हमसे पूछ देता पैंतालीस से लेके पचासी तक में, हमसे पूछ देता अभाज्य संख्या पैंतालीस से पचासी तक, ऐसा पूछ देता। हम क्या करते, हम लोग जानते हैं दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, ऐसे जानते हैं। तो क्या करते हैं, पैंतालीस है, इसका मतलब है कि पचास, पैंतालीस के बाद पचास होता है ना, तो आप पैंतालीस से आप पचासी तक कह देगा, तो आप लिखिएगा इसे पैंतालीस छियालीस सैंतालीस अड़तालीस उनचास पचास, इन्ने ही आ गया, और इन्ने इक्यासी बिरासी तिरासी चौरासी जो फुट पड़ गया से अलग अलग छाट दीजिए। अब बीच में बच गया कथी, तो पचास से लेके अस्सी, पचास से लेके अस्सी तक में यहाँ ई वाला पेड़ से आप निकाल लीजिएगा कि सात गो हो गया। अब बस ए में से एगो धरा गया है, तो यहो में ई पाँच से कट गया, दो से अधिक गुणनखंड हो गया, सम संख्या तो मेटरे खत्म है, सम संख्या तो मेटरे खत्म है। बोले थे ना शुरू में कि दो ये एगो सम संख्या होता है जब अभाज्य, बाकी कहीं सम संख्या है तो कैसे कटा कोई मतलब ना, काट देना है। अब बच गया सैंतालीस और उनचास, इस सात सत्तर उनचास, एक उनचास के छोड़ के सात से कैसे कट गया, कहानी इसका भी खत्म है। एगो बच गया ये सैंतालीस, तो देखिए एक के गो नहीं है तो एगो हियाँ बढ़ गया, एगो हियाँ बढ़ गया, तो ऑलरेडी हम सात गो जाने थे, अमेरिका एगो हो जाएगा दो गो, तो नौ गो। कोई जरूरी ना है पूरा ही लिखे के, याद ना है खाली ई याद रख के वो आदमी जान सकता है। और दूसरा आप कहेगा ये कैसे काट रहे हैं, तो परिभाषा जो अभी बताई परिभाषा के अनुसार से कटता है। वैसा प्राकृत संख्या आपको पता होना चाहिए कि अभाज्य संख्या कहते किसे, न तो हमें सब काटिए नहीं पाइएगा, कैसे काटिएगा, नहीं काट पाइएगा। ये काटने के लिए आपको परिभाषा पता होना चाहिए कि वैसी प्राकृत संख्या जो एक स्वयं के अलावा किसी और से न कटे, एक का स्वयं से संसार के सब संख्या कट जाता है। बताइए पाँच को पाँच से काटने जाइएगा तो एक बार में कट जाएगा, आप पाँच को एक से काटने जाइएगा तो पाँच बार में कट जाएगा। दुनिया का हर एक संख्या एक से अपने आप से कट ही जाता है, है कि ना।
चलिए इस तरीका से तो उसको छोड़ के कोई और से कटे ही नहीं, उसी को सिर्फ कहते हैं अभाज्य संख्या। और साथ साथ प्राकृत संख्या होना चाहिए ना कि माइनस वाला संख्या का लपेट ले, ऐसा नहीं होना चाहिए, प्लस वाला पॉजिटिव वाला जो है प्राकृत संख्या वो। तो इस तरीका से याद। अब देखिए, अब कहिएगा कि हमरा पूरे डटवे मन है याद कैसे कर लो, अब कैसे किए, तो देखिए अब तो हम जान गए, तो किताब में लिखल रहता है तो हम किताब में लिखल देख लिए। अब क्या किए कि हम भी ऐसे किए कि दस तक में इतना होता है, बीस तक में ये होता है, तीस तक में ये हुआ, चालीस तक ऐसे ऐसे कर दिए। और देखिए तब देख लिए कि अच्छा दस तक में कौन कौन होता है, तो दो तीन पाँच सात, पहले यहाँ तक के याद करना है। अब देखिए बीस तक में कौन होता है, तो ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, तब तब इतने तक के याद करना है, पहला ज़्यादा याद करेगा। अब बीस से लेकर तीस तक में कथी होता है, तो तेईस उनतीस हो गया दो गो। तीस से लेकर चालीस तक कथी होता है, तो इकतीस सैंतीस हो गया दो गो। ऐसे याद करना है। चालीस से लेकर पचास तक में अब सोचना है, तो चालीस से पचास तक में इकतालीस तैतालीस सैंतालीस हो गया तीन गो, तीनों गो ना पुराना है, पुर गया। चलिए इसका तो काम है नहीं। पचास से लेके साठ तक में तो पचास के बाद इक्यावन बावन आता है, तो तिरपन उनसठ तिरपन उनसठ। अब साठ से सत्तर के बीच में देखना है तो इकसठ सड़सठ। अब बताइए सत्तर से अस्सी तो इकहत्तर बहत्तर उसके बीच में वो आएगा, तो इकहत्तर तिहत्तर उनासी, तीन गो हो गया। अब अस्सी से नब्बे में सोचना है तो तिरासी नवासी, इस तरीका से याद करना है एक एक स्टेप बढ़कर। आप सोचना है नब्बे से सौ तक में तो वो अनहरा बहरा सबके याद रहता है कथी के संतानवे। बताइए कौन ऐसा बच्चा है जरा दो अभाज्य संख्या होता है या संतानवे नहीं याद रहता है? एक गो हेबे करता है तो सबके याद रहता है कि संतानवे है, बीच में मामला अटकता है। ऐसे करके दस दस गो का पेयर करके याद कीजिए। अब ये दस गो में ये याद करना पड़ा, और ये पढ़ने वाला स्टूडेंट है उसको बीस तक याद रहता है, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तो सबको याद रहता है, क्या कि यह पर क्वेश्चन बनाया जाता है। ठीक है, इसी में से पूछेगा, नवोदय वाला स्टूडेंट के इसमें से पूछेगा, और बाकी कौनो दुनिया के एग्जाम देने जाइएगा ये से पूछेगा, ऐसे बाहर ना पूछेगा, कला पूछेगा। चलिए जितना क्वेश्चन बन सकता था बता दिए, ये ज़्यादा जरूरी है नहीं। अगर लगता है सिर्फ याद करने के लिए ट्रिक है और कुछ के लिए ट्रिक नहीं है, ट्रिक उरिक कुछ नहीं होता है, डायरेक्ट याद कर लीजिए। याद करना क्या है, नियम याद कीजिए। अगर आप नियम से चलिएगा तो एक से लेकर सौ तक के गिनती के देखिएगा, एक दो होता है कि नहीं, तीन होता है कि नहीं, तो बस समय खत्म हो जाएगा खाली अभाज्य संख्या बताने में। इसीलिए याद कर लीजिए तो ठीक रहेगा।
अब बोलना है दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, उसके बाद तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैंतालीस सैंतालीस तिरपन उनसठ इकसठ सड़सठ इकहत्तर तिहत्तर उनासी, और उसके बाद है तिरासी नवासी, सीधे कथी बोल देना है संतानवे, मीटर हो जाएगा सॉल्व। कहाँ गया, पच्चीस गो होता है। तो क्वेश्चन आपसे ये कहेगा कि अभाज्य संख्या लिखते चलिए, नहीं वो पूछेगा कि एक से लेकर सौ तक में कुल कितना अभाज्य संख्या होता है, तो एक से लेकर सौ तक में पच्चीस गो होता है, आपके बोर्ड पर लिखल है, गिन लेना है। एक से लेकर पचास तक में कितना होता है, तो पंद्रह गो होता है। पचास से लेकर सौ तक में कितना अभाज्य होता है, तो दस गो होता है। एक से लेकर बीस तक में कै गो, आठ गो। एक से लेकर दस तक में कै गो होता है, चार गो अभाज्य संख्या होता है। एक से लेकर पच्चीस तक में कै गो, नौ गो होता है। पच्चीस से लेकर पचास तक में कै गो होता है अभाज्य संख्या, तो छः गो। ये आपको याद होना चाहिए। याद कैसे कीजिएगा, तो पहले लिख लीजिए शांति से, इसको सौ तक लिख लेना है, अपना से बनाना है। और कह देगा कि एक से लेकर सौ तक में होता है कै गो, तो आप बोल देते हैं पच्चीस गो। तो आपसे कह देगा एक से लेकर दो सौ तक में कै गो होता है, तो बोल देना है छियालीस गो। पच्चीस दूना पचास, और उससे चार कम कर लीजिएगा छियालीस गो। अब वैसे तो आप कहिएगा कि बताइए एक से लेकर पाँच सौ तक में कै गो होता है, तो नौटंकी चल रहा है, तो आप भी ओकरा से पूछ दीजिएगा पाँच सौ लेकर सात सौ के बीच में कै गो होता है। <laughs> होशियार नहीं बनना, बस इतना लिमिटेशन में रहना है कि यह में से पूछता है तो इतने देखना है ना, तो इसे तो गिनती खत्म नहीं होता है संसार में। महासंघ तक बैठ के गिनते रहिए, खाली अभाज्य संख्या, मीटर हो जाएगा आपका सॉल्व। दुनिया चांद पर चल जाएगा, आप गिनती अभाज्य संख्या पर रहिएगा। ठीक है, नहीं समझा? हाँ समझ जाएगा। चलिए, तो ये मिटाते हैं, ये जरूरी है, ठीक है। एक नोट अगर है तो स्क्रीनशॉट मार लेना है, आपके हाथ में मोबाइल है तो कमांड ना। चलिए, इसका जरूरी ना है, लेकिन याद करने के लिए हम ऐसे याद किए आपको बता दिया, अब आप कैसे याद कीजिएगा आप जानिए। हम तो इसीलिए चार चार गो कह के याद किए थे, हमारा याद ना होता है। चलिए, इस तरीका से चलना है। शुरू में चार गो याद करना पड़ा, उसके बाद फिर चार गो याद करना पड़ा। अब फायदा हो गया कि अच्छा एक से लेकर दस तक में चार गो अभाज्य संख्या होता है, याद करने के बहाना से चार गो याद हो गया। अच्छा दस से लेकर बीस तक में हमारा चार गो याद करना पड़ा, तो यह याद हो गया चार गो होता है। वैसे याद कीजिएगा तो दो तीन जगह फायदा हो जाएगा गिनती करने में। देखिए क्वेश्चन के याद के यादो हो गया, और जब हमको क्वेश्चन बनाना पड़ा कई गो होता है वो हम हमारा फायदा दे रहा है कि नहीं, इसीलिए हम कहते हैं दस दस गो के पेयर में कह के याद कीजिए, फायदा रहेगा। और दस गो के बीच में देखते हैं कभी चार गो आता है, कभी चार गो आता है, कभी दो गो आ रहा है, कब फिर दो गो आया, तब तीन गो आएगा तो दो गो आया, तो फिर तीन, फिर दो गो आया, फिर तीन गो आया, अमरी दो अमरी एक, संतानवे होके खत्म हो गई। याद रखना है। चलिए अब नोट लिखा देते हैं, क्या लिखा देते हैं, नोट। ठीक, अच्छा बात।
चलो अब तो चिट्ठी निकालना ही पड़ेगा इतना का बतैले उहे बातें में होगा लिखल। दे दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या, हाँ अब आया इंपॉर्टेंस ना। सबसे पहले, अरे कहाँ गया चिट्ठी में, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है, पहला नोट खत्म। दो सम के साथ साथ अभाज्य संख्या होती है, बाकी सभी बचे हुए अभाज्य संख्या विषम संख्या होती है, बता चुके हैं। एक अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या, देखिए अब बताइए, मैं आपसे पूछूं कि एक अंकों वाली अभाज्य संख्या कौन कौन है, तो एक अंकों से बनने वाली संख्या कौन कौन है, तो दो तीन पाँच सात, यही तो है। बाकी सब तो अब दो अंकों के हो गया, एक आगे बढ़िएगा तो तीन अंकों के हो जाएगा अभाज्य संख्या। तो एक अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कौन होता है, तो यही ना सात है। एक बाद अभाज्य संख्या तो ग्यारह होता है, तो दो अंकों वाली होगी। तो यही नोट लिखना है। तो एक अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। सबसे छोटका कति होता है, दो होती है। अच्छा अभी बनल रहिए। एक अंकों वाली सबसे अमरी छोटी ना अमरी बड़ी बड़ी अभाज्य संख्या कै होती है बताइए, तो सात होता है कि नहीं होता है? सात होती है। कितना सुंदर लगा, होती है। <laughs> ये होता है, एक मतलब होता है कि ऊपर जो लिखल है, गणित पढ़ रहे हैं तो जानते होंगे, बार बार हम अंकों लिखे टेंशन में चल जाएंगे सदमा में। चलिए अब भैया दो लिखना है तो यहाँ एक है, तो फिर तीर न मार के काम नहीं चलेगा, कॉमा लिखने से काम नहीं चलेगा, दो लिखना होगा। अब दो अंकों वाली सबसे, देखिए अब छोटी लिखना है या बड़ी है तो कॉमा नहीं चलेगा, छोटी लिखना ही पड़ेगा। देखिए एक कॉमा मारिएगा तो बड़ी ना पढ़ा देगा। तो दो अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या, देखिए तो दो अंकों की सबसे छोटी, तो खत्म हुआ जस्ट कौन आया ग्यारह, तो सबसे छोटका तो ग्यारह ना हुआ। ये तेरह भी दो अंकों वाली संख्या है, अभाज्य है। सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैंतालीस सैंतालीस सब के सब यहाँ तक संतानवे तक दो ही अंकों वाला है, लेकिन सबसे छोटका कौन है ग्यारह। तो दो अंकों वाली सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन होता है, तो ग्यारह होती है। ऐसा ट्रेंड चल गया है पूछने का, आपको यह आंसर के रूप में यह देना रहता है, यह आंसर बताना रहता है। देखिए अब दुइये अंक वाला, दो अंकों वाली सबसे अमर छोटी ना बड़ी लिखना है तो बड़ी ना लिखेंगे, बड़ी अभाज्य संख्या। अब अपना कॉपी में देखिए कैसे लिखते हैं, कहाँ गया कॉपी। अब कुल अभाज्य संख्या ये है, सेम है। चलिए आज जब फेयर करते हो मैं तो वह ना लिखते हैं, सीधे इसे काटते हैं। हो गया बड़ी अभाज्य संख्या। तो देखिए तब बड़का अभाज्य संख्या तो दो अंकों के तो सब अभाज्य संख्या है, लेकिन सबसे बड़का कौन है यहाँ? संतानवे। तो लिख दीजिए दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कौन होता है? संतानवे होता है। लो जी हो गया, ऐसे ही लिख देना है, होता है। तो कहिएगा ठीक है दो अंक वाला, लेकिन आजकल तीनों अंक वाला छुटवा पूछ देता है। अभी तक दो ही अंक में से पूछता था घुमा घुमा के। थोड़ा सा नहीं तीन अंकों वाला भी देख लीजिए। तीन, अब लिखवाइएगा नहीं सब एक तरफ से, तीन अंकों वाले सबसे छोटी अभाज्य संख्या, तो संतानवे के बाद अंठानवे निन्यानवे सौ, सौ तो होगा नहीं अभाज्य संख्या, तो एक सौ एक होता है अभाज्य संख्या। सौ चूंकि तीन अंकों का है लेकिन वो सम संख्या, तो सम संख्या तो, तो एक के ना होता है, दो जो अभाज्य होता है, बाकी सम संख्या तो अभाज्य होता ही नहीं। सौ होगा नहीं, एक सौ एक सिर्फ एक और एक सौ एक से करती है, किसी और से नहीं करती है, इसलिए एक सौ एक जो है अभाज्य संख्या होती है। तो तीन अंकों के पहले का छोटका ही है ना हुआ, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या एक सौ एक होती है। लीजिए एक मतलब है कि ऊपर पढ़ लीजिएगा, होती है। चलिए अब तीन, यह तीन अंकों वाली सबसे हमारी बड़ी संख्या हमसे पूछ देगा तो क्या बोलिएगा? बड़ी संख्या देखिए दो अंकों की सबसे बड़ी संतानवे और तीन अंकों के सबसे बढ़िया बड़ी, बढ़िया मतलब बड़ी नौ सौ संतानवे। <laughs> कुछ करना है इस संतानवे के पहले और नौ उठा कर रख देना, हो गया नौ सौ संतानवे होती है। ऊपर पढ़ लेना है कि होती है। चलिए अब चार अंकों वाली देख लेते हैं, ठीक है। तीन अंकों तक पूछता है लेकिन उसका बदमाशी हो गया मन में कि चलिए चारों अंक में से पूछ देते हैं, ठीक। तो बदमाशी मन में है तो पहले ये से तैयारी रखना है। अब कहाँ तक लिखते चलिएगा, सोचिए एक हजार एक, एक हजार दो तो बहुत संख्या हो जाएगा, उनमें से हम भूल जाएंगे कि क्या होना चाहिए। पहला डायरेक्ट याद रखना है। चार, अब भैया नीचे तो लिखना मुश्किल है तो चलिए लिख देते हैं। चार अंकों वाली सबसे, फिर से हमरा लिखना पड़ गया, सबसे जगह खत्म है न तो ये चलता तीर, अब तो लिखना पड़ेगा, ऊपर तो तिहत्तर है, तो चार अंकों वाली सबसे पहले छोटी देख लेते हैं। छोटी अभाज्य संख्या क्या होता है? एक अंकों वाली दो, दो अंकों वाली सबसे छोटी ग्यारह, तीन अंकों वाली सबसे छोटी एक सौ एक और चार अंकों वाली सबसे छोटी एक पर दो शून्य, अमरी एक नहीं बैठाइएगा, एक के बाद नौ होता है। बताइए कोई सोच लेता है एक हज़ार एक, एक हज़ार दो, एक हज़ार तीन, एक हज़ार चार, एक चार तो नहीं हो सकता क्योंकि सम संख्या, एक हज़ार पाँच, एक हज़ार सात, तो गड़बड़ा जाता। देखिए होता है एक हज़ार नौ, हम भी गड़बड़ा जाते हैं। याद रखना एक हज़ार एक सौ एक नहीं होता है, चुनाव नहीं करना है यहाँ, एक हज़ार एक लिखिए काम खराब हो जाएगा। <laughs> ये कितना हो गया एक हज़ार एक। अब कहिएगा एक हज़ार एक केकरा से कटता है, तो तनी ग्यारह से कटे का नियम मिला लीजिएगा। कुछ याद आया? इसका योग एक, फिर ये दोनों के जोड़िएगा एक, दोनों का अंतर जीरो, जीरो ग्यारह से नहीं कटेगा, एक जीरो तक किसी संख्या से काटना चाहिएगा तो जीरो बार में कट जाता है, तो, तो ये चोटवा जो एक हज़ार एक ग्यारह से कट जाता है, तो भाई एक छोड़ के दूसरा से कैसे कटा, ये होता नहीं। तो ये पर चर्चा करवाइए नहीं। पहला बार जब हम ग्यारह के केस पर ध्यान न दिए तो हम एक हज़ार एक के मार दिए थे, अला ध्यान रखना वो होता नहीं है, तो गलती हो गया था ना कोचिंग में मेरा। चलिए तो आपको गलती नहीं होगा, इतना होता है एक हज़ार नौ होती है, यह होता है। ये छोटी है और चार अंकों वाली सबसे हमारी बड़ी ना बताना है, बड़ी अभाज्य संख्या। देखिए एक अंकों वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या सात, दो अंकों वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या संतानवे, तीन अंकों वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या नौ सौ संतानवे। सात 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 लग रहा है ना, अमरी सात का रिकॉर्ड टूट जाएगा। <laughs> सात का रिकॉर्ड चार अंक में आते आते टूट जाएगा। ई तो रहबे करेगा, नौ सौ खुश हो जाइए कि नौ सौ संतानवे है, तो निशान सांस लीजिएगा, लेकिन इसका अब रिकॉर्ड टूटने वाला है, इकाई स्थान पर सात नहीं रहेगा, यहाँ क्या हो जाएगा तीन हो जाता है। ठीक है, मतलब निन्यानवे सौ तिहत्तर होती है। अब सोचिए तिहत्तर के बाद चौहत्तर, पचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, उनासी, अस्सी, इक्यासी, बिरासी, तिरासी, चौरासी, पचासी, छियासी, सतासी, अठासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, संतानवे, अठानवे, निन्यानवे, हुआ तक तो बचल था ना। अब कितना बाइक आते, कोई में कोई में काटे में गलती कर जाते, अच्छा काटने के लिए कितना नियम और दिमाग लगाना पड़ता, समय भी बर्बाद। डायरेक्ट याद रखना है कि निन्यानवे सौ तिहत्तर होता है। आ कैसे, तो देखिए नौ सौ संतानवे याद रहेगा ना, ये याद रखना है। कहिएगा कि तीन गो अंक पहले है ना, तीन गो अंक लॉजिक बना के अपना से कर देना, हो गया, होती है। जल्दी से का स्क्रीनशॉट मार लीजिए। चलिए हो गया, याद कर लेना कि होता है। सबसे मेन कौन है, सबसे मेन यह है, ये वाला, ये है, ठीक है, ये वाला सबसे मेन। चलिए मिटा देते हैं। अब अभाज्य संख्या से देख लेते हैं पहले जुड़ा हुआ। अच्छा अब एक से पचास तक में कुल कितना कितना अभाज्य संख्या होता है नहीं लिखे हैं, चलो ठीक ठीक है, इसको मिटाते हैं।
हम तो सोचे थे सब खिंचा जाएगा, लेकिन ये तो खत्म नहीं हो रहा है। हो गया, पानी से भेज जाता है तो लफड़े है वो। हालांकि नोट जो अभी लिखा रहे हैं वो पहले ये बता चुके हैं कि एक से लेकर दस तक में कई गो अभाज्य संख्या है, ये सब बता चुके हैं, फिर भी देख लेना। चलिए, एक से दो सौ तक कुल अभाज्य संख्याओं की संख्या, संख्याओं की संख्या कै गो होता है? छियालीस गो। पच्चीस दूना पचास और चार कम कर लेना था, होता है छियालीस गो। अब देखिए, एक से अमृत सौ तक, सौ तक कुल अभाज्य संख्याओं की संख्या कै गो होता है? पच्चीस गो होता है। कै गो होता है? एक से लेकर सौ तक में पच्चीस गो होता है। ठीक है, अच्छा बात है। अब देखिए, एक से पचास तक कुल अभाज्य संख्याओं की संख्या एक से पचास तक में कै गो होता है? तो पंद्रह गो होता है। कै गो होता है? पंद्रह गो होता है। ठीक है, उसी तरीका से हम देखेंगे पचास से सौ तक कुल अभाज्य संख्याओं की संख्या कै गो होता है? पचास तक में पंद्रह होगी या तो दस गो होगा। पचास से लेकर सौ तक में अभाज्य संख्याओं की संख्या दस गो होता है। गिन लीजिए, एक गो, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस गो ना हो गया। आ एक से लेकर पचास तक में पच्चीस गो, तो ये है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह दस दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह गो ना हो गया सैंतालीस। चलिए ठीक बात, एक से लेकर पचास तक में पंद्रह गो, पचास से लेकर सौ तक में दस गो। चलिए अगला पॉइंट, पच्चीस से लेकर पचास तक नहीं हुआ अभी। चलिए पच्चीस से पचास तक, अब ऐसे नहीं लिखते रहेंगे, ऐसे करेंगे। इसका मतलब है कि ऊपर पढ़ना है। कुल अभाज्य संख्याओं की संख्या कै गो होता है? पच्चीस से लेकर पचास तक दस, हम्म गिनिए ले का <laughs> <laughs> चलिए पहले देखिए छः गो होता है, क्या होता है? छः गो होता है। अब बताइए एक से पच्चीस तक कुल अभाज्य संख्याओं की संख्या कै गो होता है? तो नौ गो होता है। एक गिन के कन्फर्मो कर लेते हैं, पच्चीस से पचास तक में है कि नहीं? पच्चीस से यह है, पच्चीस से हियाँ से ना है, एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो, छः गो, यह ना छः गो हो गया। लीजिए एक से पच्चीस तक में कै गो? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गया कि ना नौ गो, वह नौ गो लिखे हैं, एकदम कन्फर्म रहिए। चलिए आप लिखिए एक से बीस तक के कुल अभाज्य संख्याओं की संख्या बराबर कब तक है? एक से बीस तक चार चार आठ गो, भूल गए कि चार चार गो शुरू में रहता है। चलिए अब लिखना है एक से दस तक कै गो रहता है? तो दो तीन पाँच सात चार गो, अभाज्य संख्या की संख्या बराबर चार। आ सुन लीजिए दस से लेकर बीस तक, दस से बीस तक अभाज्य संख्याओं की संख्या बराबर इसका भी चार होता है, इसका भी चार होता है। जल्दी से का स्क्रीनशॉट मार लेना है। हो गया मैटर सॉल्व। ये पॉइंट याद रखना है। और नौ अथी है तो गिन लेना है, देखो चार गो है कि ना दस तक, एक दस से लेकर बीस तक में यह ना चार गो है, गिन लेना है। आ याद रखिएगा तो बहुत अच्छा बात। चलिए अब हो गया अभाज्य संख्या वाला कहानी खत्म। स्थानीय मान, चलिए रोमन अंक तक पाँच, ठीक है। अंक संख्या का प्रकार, सबसे छोटी संख्या एक से लेकर सौ तक के अभाज्य संख्या, इसका मैटर खत्म हो गया। चलिए दूसरा कागज का भी मैटर खत्म होने वाला है। अभाज्य संख्या आपका यहाँ पर संपन्न हुआ। यही नोट और पॉइंट को ध्यान में रखते हुए एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है।